नमस्कार प्यारे मित्रों, मैं अश्विनी स्वागत करता हूं आप सभी का तहे दिल से आपके इस छोटी सी फैमिली Technical Study ज्ञान के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। प्यारे मित्रों, आज के सेशन में पेड क्लास में आज हम लेकर आए हैं बिल्कुल चुनिंदा क्वेश्चन, जो कि पैटर्न होगा टीसीएस पैटर्न पे आधारित अपडेटेड क्वेश्चन होंगे। जी हाँ, टीसीएस पैटर्न पे आधारित अपडेटेड क्वेश्चन होंगे। किस प्रकार से क्वेश्चन अब बन रहे हैं, किस प्रकार का लेवल होने वाला है, सभी को हम कवर कराएंगे। और साथ ही साथ जैसा कि पिछले क्लास में मैंने Theory एक्सप्लेन किया है, जितना नीड है आपको, जितना पढ़ना है, जितना एग्जामिनेशन में आना है, सिर्फ उतना हम यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। ठीक है, तो आज के सेशन में बढ़ेंगे आगे और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन में देखिए मित्रों क्या कह रहा है, कह रहा है कि determine the power in watt. ठीक है, पावर आपको क्या करना है, डिटरमाइन करना है इन वाट में, और आपको पता है कि जो पावर होता है उसको हम वाट में ही क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। ठीक है, कह रहा है कि power of lamp A and lamp B respectively for the given circuit diagram. ठीक है, यहां पे देखिए आपके स्क्रीन पे सर्किट डायग्राम दिख रहा होगा। ठीक है, इनमें आपको बताना है कि दिए गए परिपथ में, परिपथ क्या है पहले इसको हम बना लेते हैं। ठीक है, दो लैंप है भाई साहब, ठीक है, दो लैंप है, दोनों क्या कनेक्ट हैं, एक वोल्टेज सोर्स है, दोनों क्या है, एक वोल्टेज सोर्स से कनेक्ट हैं। लैंप ए है, ये है भाई लैंप ए और ये है लैंप बी। ठीक है, ये क्या है, ये है 10 ओम इसका रेजिस्टेंस है, इसका क्या है 5 ओम है। तो यहां पे कह रहा है कि दिए गए परिपथ में या फिर परिपथ आरेख में लैंप ए और लैंप बी की जो शक्ति है क्रमशः निर्धारित करना है कि क्या होगा, और इसकी जो ये वोल्टता है, वोल्टेज सोर्स है, कितनी दी हुई है, यहाँ पे फोर्टी वोल्ट दिया हुआ है। ऑप्शन आपके सामने है, चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है। ठीक है, तो यहाँ पे चलिए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखना आपको कैसे है, कैसे सॉल्व करिएगा आप। देखिए आपको देखना है पहले कि कितने दिए हुए हैं, गिवन डेटा क्या क्या है। तो वोल्टेज यदि हम बात करें तो वोल्टेज या फिर हम कह सकते हैं कि सप्लाई, ठीक है, सप्लाई क्या दिया हुआ है मित्रों, 40 वोल्ट दिया हुआ है। ठीक है, 40 वोल्ट दिया हुआ है। तो यहां पे यदि मैं बात करूं total equivalent of the resistance की बात करूं, ठीक है, आर इक्विवेलेंट निकाल लीजिए भाई। तो आर इक्विवेलेंट हम निकालेंगे तो दोनों क्या है, एक दूसरे के साथ सीरीज में है, R one plus R two के टर्म में हो जाएंगे। तो क्या हो जाएगा भाई, टेन प्लस फाइव क्या हो जाएंगे, फिफ्टीन ओम। ओके, फिफ्टीन ओम आ गया भाई, आपका रेजिस्टेंस का वैल्यू आ गया। तो मित्रों जब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि जब ये सर्किट मतलब ये सोर्स हम कनेक्ट कराएंगे तो करंट क्या करेगा कि फ्लो होगा।
ठीक है। जब करंट फ्लो होगा तो इसी में आपको ध्यान देना है कि आपको I find out कर लेना है, ठीक है। अब जब I find out करोगे तो I due to the Ohm's law V upon R, voltage कितना है भाई 40 है, और रेजिस्टेंस कितना आ गया 15 ओम आ गया। अब इसे कर लो सॉल्व। जब इसे सॉल्व कर लोगे तो क्या आ जाएगा आपका 2.66 एम्पियर आ जाएगा। मतलब आई की जो वैल्यू आएगी 2.66 एम्पियर आ जाएगा। ओके, क्लियर है यहां तक सभी को समझ में आ रहा होगा भाई, अभी तक हमने कुछ भी नहीं किया, ठीक है। अब यहां पे पूछ रहा है कि लैंप ए का पावर आप लैंप बी का पावर। तो भाई मेरे सबसे पहले हम यहां पे ज्ञात करेंगे क्या, 10 ओम के लिए, 10 ओम के लिए हमें क्या करना है, पावर ज्ञात करना है। तो 10 ओम किसका है, ए लैंप का है, तो पी ए यदि हम फाइंड आउट करें, ठीक है, और क्लियर सबको दिख रहा होगा भाई I think यहां तक, ठीक है। तो 10 ओम के लिए हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। चलिए हम इसको क्या करते हैं ना, I think यहाँ पे दिख रहा होगा। तो यहाँ पे 10 ओम के लिए जब हम करेंगे तो आपको पता है कि यहाँ पे आपको क्या करना है, जब पावर निकालोगे तो यहाँ पे फार्मूला लग जाएगा क्या, आई स्क्वायर इंटू आर। तो आई की वैल्यू कितनी आ गई है, 2.66 स्क्वायर है इंटू 2.66 हो जाएगा, और इंटू आर की वैल्यू कितनी है, 10 ओम है, तो यहाँ पे 10 ओम कर दीजिए। ये कितना आ जाएगा भाई साहब आपका, ये आपका आ जाएगा, आपका क्या आ जाएगा, जिसको आप फाइंड आउट करोगे, इसे सॉल्व करोगे तो 17 पॉइंट क्या आ जाएगा भाई, 17 पॉइंट आपका 75 वाट आ जाएगा, 75 वाट आ जाएगा। अब तो आ गया ये किसका, लैंप ए का जो पावर है वो कितना आ गया भाई, seven, seven, seventeen point seven five, ठीक है, सेवेंटी पॉइंट सेवन फाइव आ गया किसका, पावर लैंप ए का। अब हम क्या करेंगे कि यहां पे पावर लैंप बी का निकालेंगे। ओके, हम इसे क्या कर रहे हैं, इसे हम रिमूव कर दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे कि पावर निकालेंगे लैंप बी का, जिस प्रकार से हमने लैंप ए का निकाला। तो हम क्या करेंगे, लैंप बी का पावर यदि निकालेंगे तो फिर से वही हो जाएगा I square into R. Okay, I square कहने का मतलब आपका क्या, 2.66 इंटू क्या हो जाएगा, 2.66 इंटू 2.66 प्लस ये क्या है भाई, 5 ओम है। ओके, यहाँ पे क्या हो जाएगा, इंटू इंटू रहेगा भाई साहब। ये जब इंटू में आ जाएगा तो यहाँ पे जब इसको सॉल्व कर लोगे फाइनली क्या आ जाएगा, फाइनली आपका power of the B lamp के लिए आपका क्या आ जाएगा भाई, यस 35 पॉइंट वाट आएगा, ठीक है, thirty point thirty five point six three seven क्या आ जाएगा, वाट आ जाएगा। अब देखिए ऑप्शन मिला लीजिए, क्या ऑप्शन में दे रहा है, तो आपको आपका जो ऑप्शन सी है मित्रों बिल्कुल परफेक्ट हो जा रहा है, ठीक है। क्रमशः क्या क्या है आपका <clears throat> आगे आपका, आपका ये और ये दोनों आपको किस में मिल रहे हैं, सी में मिल रहे हैं, ठीक है। यहां तक क्लियर है भाई। चलिए तो आइए प्यारे मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका होगा, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा सभी लोग। क्वेश्चन में कह रहा है कि the dimensions of a cuboidal metal strip area A equal to 5 centimetre, B equal to 15 centimetre and C equal to 10 centimetre. What is the ratio of resistance RA, uh, RB and RC between the respective, uh, respective pairs of the opposite faces? कह रहा है कि एक घनाकार धातु पट्टी के आयाम A 5 सेंटीमीटर है, B 15 सेंटीमीटर है और C क्या है, 10 सेंटीमीटर है। संबंधित विपरीत भुजाओं के जोड़ों के बीच प्रतिरोध का अनुपात आर ए संबंधी आर बी संबंधी आर सी क्या है, ठीक है। आपको यहां पे बताना है कि भाई यहां पे जो रिस्पेक्टिवली जो पेयर्स हैं वो क्या है, अपोजिट फेसेस को आपको देख के यहां पे इसको सॉल्व करना है, ठीक है। समझने वाली बात है, देखिए चार ऑप्शन आपको दिए होंगे, इन्हीं में से आपको राइट आंसर बताना है और कोशिश करना है इसे सॉल्व करने का। और मैं आपको बताऊंगा इसका बिल्कुल इजी तरीका, यदि ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाता है तो उसको कैसे इजीली हम सॉल्व कर सकते हैं प्यारे मित्रों, ठीक है। तो बिल्कुल टीसीएस के पैटर्न्स का अपडेटेड क्वेश्चन है, तो यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान में रखते हुए सॉल्व करिएगा। तो सबसे पहले, सबसे पहले यदि मैं बात करूं कि आपको करना क्या है, ठीक है ना, तो आपको हर देखिए आर ए संबंध है आर बी संबंध है आर सी के टर्म्स में फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि एक क्यूब है, ठीक है, एक क्यूब है कुछ इस प्रकार से, ठीक है, कुछ इस प्रकार से भाई क्यूब है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से क्या है, क्यूब है, और वो कुछ इस तरह से डिवाइड है, उसका जो पार्ट है कुछ इस प्रकार से डिवाइड है, ओके। अब ये हो गया ए, ओके, एंड नेक्स्ट आपका ये हो गया बी एंड ये हो गया सी, ठीक है। अब कह रहा है कि आपको यहां पे पर्टिकुलर सभी के लिए आपको क्या करना है कि इनके अनुपात को संबंधित जो विपरीत भुजाओं के जोड़ों के जो बीच प्रतिरोध का जो अनुपात है सभी को फाइंड आउट करना है। तो सीधी सी बात है कि आप एक फार्मूला जानते हो, हमेशा यूज करते हो, R equal to rho L by A का हमेशा यूज करते आ रहे हो अभी तक। ओके, तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, आर ए के लिए फाइंड आउट करेंगे। ओके, आर ए के लिए फाइंड आउट करेंगे तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो कि रो, इसका जो लेंथ है ये क्या है, ए है। ओके, आर ए के टर्म्स में निकाल रहे हैं, इस लेंथ के लिए निकाल रहे हैं। तो अब क्या हो जाएगा कि इसका जो एरिया होगा मित्रों वो बी इंटू सी हो जाएगा। इसका जो एरिया होगा बी इंटू सी हो जाएगा यहाँ पे। ओके, तो भाई हमने लिख दिया यहाँ पे बी इंटू सी। अब देखिए, अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे वैल्यू रखनी है जो आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है क्रमशः। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है कि आर ए को हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू रख देंगे क्या, फाइव, रो बी की वैल्यू कितनी दी हुई है भाई, ठीक है, बी की आपकी वैल्यू कितनी दी हुई है उसको ध्यान से क्वेश्चन में देखें, फिफ्टीन दिया हुआ है और साथ ही में आपका सी की वैल्यू क्या दी हुई है, ध्यान से देखेंगे तो सी की वैल्यू क्या दी हुई है, टेन दी हुई है। कहने का मतलब ये है कि सिंपली फाइव रो अपान वन फिफ्टी हो जाएगा। अब जब इसे आप सॉल्व करोगे तो पांच तिया पंद्रह, कहने का मतलब क्या, रो अपान थर्टी आ जाएगा। अब ये किसका आ गया भाई, आर ए की वैल्यू आ गई कितनी, रो अपान थर्टी। अब हम क्या करेंगे, सिंपली बिल्कुल इसी क्वेश्चन पे आधारित ही हम चलेंगे। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, आर बी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। ठीक है मित्रों, अब हम क्या करेंगे, आर बी की वैल्यू जो है उसे हम बिल्कुल इजी तरीके से क्या करेंगे, फाइंड आउट करेंगे। साथ साथ आप लोग भी करते रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए हम यहाँ पे इसको पहले लेकर आए हैं और डिस्कस कर रहे हैं। और इस चैप्टर से ऐसे ही मल्टीपल क्वेश्चन आते हैं प्यारे मित्रों, जिसको हमेशा आपको माइंड में रखना होता है। आइए अब हम यहाँ पे ज्ञात करेंगे आरबी की वैल्यू। ओके, जब हम आरबी की वैल्यू ज्ञात करेंगे तो रो एल क्या हो जाएगा, बी के अपान क्या हो जाएगा। अब देखिए इसका फिगर भी चेंज हो जाएगा, इसका जो फिगर है, इसका भुजाएं जो है वो चेंज हो जाएंगे। क्यों, आर की जो भुजा है बी और सी से कम है, तो कहने मतलब क्या होगा, ये एक तरह से रोटेट कर जाएगा। जब हम बी की वैल्यू निकालेंगे तो कहने मतलब क्या हो जाएगा, ये इसका जो फिगर बनेगा कुछ इस प्रकार से बनेगा, कुछ इस प्रकार से इसका फिगर बनेगा। ठीक है, आराम से बनाएंगे, कुछ इस प्रकार से बनेगा। ठीक है, ओके, अब हम क्या करेंगे, इसको हम इस प्रकार से फाइनली क्यूब बना लेते हैं। क्यूब, क्यूब क्या करेंगे, इसको हम एक क्यूब का रूप दे देते हैं, ठीक है, ऐसे, ठीक है। जब क्यूब बनेगा तो कुछ ऐसे जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से जुड़ेगा, ठीक है। अब ये क्या है आपका, ये है भाई बी और ये है आपका क्या, सी, ठीक है। और ये जो छोटा वाला है ए, हमने इसे फाइंड आउट कर लिया है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, बी फाइंड आउट करना है। तो इसकी दो दो भुजाएं हो जाएंगी, कौन कौन सी हो जाएंगी, ए इंटू सी हो जाएगा। रख दो वैल्यू यहाँ पे, तो बी की वैल्यू कितनी दी हुई है भाई, बी की वैल्यू आपको इजीली तरीके से 15 दिया हुआ है, तो 15 रो ए इंटू सी को जब आप इंटू करोगे तो क्या आ जाएगा आपको, ठीक है, यहाँ पे ए इंटू सी कर दो तो आपको आ जाएगा यहाँ पे 50, ओके 50 आ जाएगा। और जब इसे सॉल्व कर लोगे, ठीक है, जब इसे सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा आपका, आपका आ जाएगा 3, ठीक है, 3 रो अपान क्या आ जाएगा भाई, 10 आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा यहाँ पे 15 अपान क्या, 3 अपान क्या आ जाएगा भाई, 10 आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भाई आपका ये आ गया, किसकी वैल्यू आ गई भाई, आरबी की वैल्यू आ गई। आरबी की वैल्यू क्या आएगी, 3 रो अपान 10 आ गया। अब इसी प्रकार से हम इजीली तरीके से क्या करेंगे, ठीक इसी प्रकार से आरसी की वैल्यू ज्ञात करेंगे, ठीक है, आरसी की वैल्यू ज्ञात करेंगे। जब हम आरसी की वैल्यू ज्ञात करेंगे तो फिर से क्या करेगा, ये रोटेट करेगा। रोटेट कहने का मतलब ये है कि भाई आरसी के ही टर्म्स में ये बनेगा, ठीक है। तो आरसी को हमें फाइंड आउट करना है, तो कुछ इस प्रकार से, कुछ इस प्रकार से क्यूब जनरेट होगा, ठीक है, कुछ इस प्रकार से क्यूब जनरेट होगा आपका बिल्कुल इजी तरीके से, ठीक है, ऐसे ऐसे आपका क्यूब बनेगा। आप रोटेट जब इसे कराओगे तो इजीली तरीके से कुछ इस प्रकार से क्यूब आपका बनेगा। तो ये है आपका क्या, ए है, ये है आपका क्या, बी है, और ये आपका हो जाएगा सी। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, are and सी के टर्म में निकालेंगे। तो आर सी के टर्म में क्या हो जाएगा, बिल्कुल रो सी अपान क्या हो जाएगा आपका, इनकी दोनों भुजाओं का एन टू मतलब बी इंटू ए, ठीक है, दोनों एरिया, ओके। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हम लिख सकते हैं कि भाई सी की वैल्यू क्या दिया हुआ है, टेन रो, टेन रो अपान क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे इजीली तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे टेन है ना सी का, सी के वैल्यू क्या है, टेन है भाई। और इसके बाद नीचे जब आप बी इंटू ए को करोगे तो ये आ जाएगा आपका सेवेंटी फाइव, ठीक है। और जब इसे सॉल्व करते हो, मतलब पाँच पाँच दुना दस, पाँच गए पाँच, पाँच तीन पंद्रह, कहने मतलब ये कि आपका ये क्या आ जाएगा आपका लगभग यहाँ पे पंद्रह नहीं पचास पच्चीस हो जाएगा, ठीक है ना। अब जब इसे सॉल्व करोगे तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे टू रो अपान कितना है यहाँ पे 15 आ जाएगा, ठीक है, टू रो अपान 15 आ जाएगा। 15 कैसे आया, यहाँ पे 10 था, पांच के दो जाओगे मतलब पांच टू जा, फाइव टू जा क्या हो जाएगा टेन हो जाएगा, और फाइव वन जा वन, और यहाँ पे कितना बचा आपका, जब यहाँ पे वन इसको हटाओगे तो यहाँ पे क्या बचेगा भाई, यहाँ पे दो बचेगा। कहने मतलब ये सात है तो पांच का ही पांच, यहाँ पे दो बचेगा, ये हो जाएगा पच्चीस, पचास पच्चीस मतलब पंद्रह, ठीक है, ये आपका आ गया। ये आपका क्या आ गया भाई, आरसी की वैल्यू कितनी आ गई, टू रो अपान फिफ्टीन, ठीक है, टू रो अपान फिफ्टीन आ गया। कहने का मतलब ये रिस्पेक्टिवली जो वैल्यू आ गई आपकी वो आर ए संबंधे आर बी संबंधे आर सी के टर्म्स में जब आप लिखोगे तो रो के अपान थर्टी संबंध है थ्री रो के अपान टेन संबंध है टू रो के अपान फिफ्टीन, और जब इसे आप सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, आर ए संबंध है आर बी संबंध है आर सी। इसकी जो फाइनल वैल्यू जल्दी से इसे फाइंड आउट कीजिए, और जब इसे सॉल्व कर लोगे तो आपका आ जाएगा वन संबंध है नौ संबंध है चार, ठीक है, ये आपका आ जाएगा। कहने का मतलब ये जो आपका है ऑप्शन सी वो क्या है भाई, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। I hope कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा एकदम इजी तरीके से। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, ऐसे ही ट्रिक से आपको निकालना होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा बर्डन लेके आपको क्वेश्चन करना है, ठीक है, बिल्कुल इजी तरीके से, आसान आ, तरीके से सॉल्व करेंगे तो हर हर चीजें सॉल्व हो जाती हैं, हर चीज का सोल्यूशन होता है, ठीक है। तो, तो प्यारे मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, ध्यान से उसको देखें, क्वेश्चन को पढ़ें। कह रहा है कि determine the value of current in ampere drawn from uh, 8 uh, volt battery when a wire of 24 ohm resistance is uh, क्या लिखा है भाई, स्ट्रेच, मतलब खिंचाव हो रहा है, स्ट्रेच हो रहा है, double its original length and then cut into two equal part and this equal part are connected in parallel with the battery. कह रहा है कि 8 वोल्ट की बैटरी से बने विद्युत धारा मान का जो है भाई एम्पियर में है, ठीक है, में क्या होगा आपको बताना है। इसमें करंट की वैल्यू पूछ रहा है, 8 वोल्ट से करंट की वैल्यू कितनी होगी, क्या कंडीशन है इस सर्किट का। कह रहा है कि जब 24 ओम प्रतिरोध का जो तार है उसकी मूल लंबाई खींचकर 2 गुना कर दिया जाता है, ठीक है ना, उसकी जो मेन लंबाई है उसे खींच के 2 गुना कर दिया जाता है, तो कह रहा है कि फिर उसे 2 बराबर भागों में काट दिया जाता है, ठीक है। हमने क्या किया, जो इसकी मूल आ, आ, इसका लेंथ है उसको पहले कर रहा है उसे 2 गुना कर दीजिए, दो गुना करने के बाद उसे बराबर भागों में कट कर दीजिए वायर को, ठीक है। फिर कह रहा है कि और ये बराबर भागों में बैटरी के समांतर में जोड़ा जाता है, उन्हें कट करके समांतर में ऐड करके तब बताइए कि आप 8 वोल्ट बैटरी से कितनी करंट आप ले सकते हो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है, ऑप्शन में आपके पास चार ऑप्शन है, ध्यान से उसको करिएगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं इसको कैसे करेंगे इजीली तरीके से, ठीक है। तो इसके ही क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन को पढ़ेंगे, क्वेश्चन में ही आंसर है आपका। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि तार को खींचकर, ठीक है ना, क्या करेंगे कि तार को, तार को खींचकर हम क्या करते हैं कि दो गुना लंबाई करने पर, ठीक है, क्या करते हैं, दो गुना उसकी जो लंबाई है उसे दो गुना करते हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि इस प्रकार से एन स्क्वायर इंटू are कर सकते हैं। तो भाई मेरे क्या हो जाएगा यहाँ पे, एन स्क्वायर कहने का मतलब ये कि ये क्या है, इसको हम कह सकते हैं कि दो का स्क्वायर, ठीक है भाई दो का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, एंड इंटू are कितना है 24। तो कहने का मतलब ये कि ये कितना आ जाएगा, आर की वैल्यू 96 आ जाएगी, जो इसे आप निकालोगे तो टोटल वैल्यू यहाँ पे कितना आ गया आर का, ये आ गया भाई आर की वैल्यू। जब हम इसे खींच के दो गुना कर रहे हैं तो आर की वैल्यू कितनी आ गई भाई, 96 आ गई। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट कंडीशन क्या कह रहा है क्वेश्चन में देखिएगा, नेक्स्ट कंडीशन कह रहा है कि अब प्राप्त जो प्रतिरोध है, ठीक है, ये जो हमें रेजिस्टेंस मिल रहा है, प्राप्त प्रतिरोध को दो बराबर भागों में बांट देंगे। कहने का मतलब ये, इससे हम यदि करें कि 96 को क्या लिख सकते हैं, 48 प्लस 48, ये क्या हो जाएगा, 96 हो जाएगा, ठीक है। अब इसे हमने क्या किया, दो बराबर भागों में बांट दिया, और बांटने के बाद इसे हमने आ, किसमें भाई, पैरेलल में कनेक्ट करा रहे हैं। जब हम पैरेलल में कनेक्ट कराएंगे तो कहने मतलब ये क्या हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से रेजिस्टेंस को हम पैरेलल में एक दूसरे के साथ कनेक्ट करा देंगे। अब ये हो गया भाई 48 ओम और ये भी हो गया क्या 48 ओम, ठीक है। अब हम इसे क्या करेंगे, 8 वोल्ट की सप्लाई के साथ कनेक्ट करा दे रहे हैं, ये हो गया 8 वोल्ट। अब कह रहा है कि 8 वोल्ट के अक्रॉस करंट की वैल्यू भाई क्या होगी बताइए। तो भाई पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, आर इक्विवेलेंट निकालेंगे। तो वन अपान आर इक्विवेलेंट, क्योंकि ये पैरेलल में है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one upon R one plus one upon R two. कहने का मतलब ये कि यहाँ पे क्या हो जाएगा 48, ठीक है, 48 इंटू फोर्टी एट लिख सकते हो के अपान 48 प्लस 48 लिख सकते हो, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करते हो तो कहने का मतलब ये कि आपका कितना आ जाएगा, आपका टू थ्री जीरो फोर आ जाएगा। इसको जब इंटू करोगे के अपान क्या आ जाएगा 96। जब इसे सॉल्व करोगे मित्रों, जब इसे आप सॉल्व करते हो, ठीक है, तो वो कितना आ जाता है 24 ओम आ जाता है। ठीक है, इजी सी बात आ, बा, बात है भाई कि 24 ही आएगा। देन हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब देखिए यहाँ पे जो आर इक्विवेलेंट है इस पूरे सर्किट का समांतर में जोड़ने पे, जब हमने यहां तक इसको सॉल्व कर लिया तो अब हमें क्या करना है, इजीली तरीके से हमें क्या करना है कि I is equal to V upon R कर देना है। तो वोल्टेज कितना दिया हुआ है भैया, 8 वोल्ट, और R कितना आ गया 24। ठीक है, अब इसे सॉल्व कर लीजिए। जब इसे सॉल्व कर लेते हो तो I की जो टोटल वैल्यू है 0.3333 क्या एम्पियर में आएगा। ठीक है, ये हमारा हो गया 8 वोल्ट के अक्रॉस जो करंट आएगी 0.33 आएगी। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा सही हो गया आपका, आपका ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो गया, परफेक्ट हो गया, A is the right answer हो गया। ठीक है, अब यहां तक क्लियर हो गया, ये सभी चीजें समझ में आ रहा है कैसे क्वेश्चन आते हैं एग्जामिनेशन में, किस प्रकार से आपको करना है, ऐसे ही करना है। ठीक है, चलिए भाई, सो आई होप कि अभी तक सभी चीजें आपको समझ में आई होंगी। कोई भी प्रॉब्लम है तो हमें व्हाट्सअप कर सकते हो, पर्सनली कर सकते हो या फिर ग्रुप में कर सकते हो। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। कह रहा है कि a hollow sphere of charge does not produce an electric field at, कह रहा है कि एक आवेशित खोखले गोले में कहां पर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं होगा। ठीक है, चार ऑप्शन है आपके पास। पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, इंटीरियर पॉइंट। देखिए ये क्वेश्चन इस प्रकार के जो क्वेश्चन होते हैं सिर्फ आपके कॉन्सेप्ट पे ही चलते हैं। ठीक है, तो पहला कह रहा है कि इंटीरियर पॉइंट, नेक्स्ट कह रहा है कि आउटर पॉइंट, नेक्स्ट कह रहा है कि बियॉन्ड 2 मीटर दूर से, एंड नेक्स्ट कह रहा है कि इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहां पे समझने वाली बात यह है कि जो एक आवेशित गोला है, आवेशित गोले का हम कहने का मतलब कि वो क्या है, एक प्रकार से आवेशित है। ठीक है, उसमें मान लेते हैं कि ये प्लस आयन है और ये आवेशित गोला है। ठीक है, प्लस क्यू आवेशित गोला है। तो आपको ये समझना है पहले कि जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, ठीक है भाई, वैद्युत क्षेत्र जो होती है वो क्या होती है। तो यहां पे होता है कि किसी आवेश के चारों ओर का वह स्थान या फिर क्षेत्र जिसमें एक अन्य आवेश क्या हो, उसका जो प्रवाह का अनुभव करे। मतलब यदि ये आवेशित है पिंड, ठीक है, ये जो पिंड है ये आवेशित है और यहां पे मान के चलिए ये क्या है, एक पिंड है जो कि अनावेशित है। अब क्या होगा कि जैसे ही इसके पास ये आएगा तो ये इसके ऊपर, बात को समझिएगा, इसके ऊपर क्या होगा, ये भी एक प्रकार से क्या होगा भाई, ये भी एक प्रकार से चार्ज का अनुभव करेगा।
ठीक है, चार्ज का अनुभव करेगा। एक बात को समझिएगा, देखिए अब ये क्या रहा, देखिए यदि इस पे पॉजिटिव हो गया, ये पॉजिटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव चार्ज आएगा, ये करेगा भागेगा। तो कहने का मतलब ये कि इस कंडीशन में तो इसके जस्ट, यदि ये इसके पास आ रहा है तो इसके पास क्या होना चाहिए, इसके जस्ट अपोजिट चार्ज होने चाहिए, ठीक है, जस्ट अपोजिट चार्ज होने चाहिए। बायो सेवर्ट जो लॉ होता है वो भी यही बतलाता है, ठीक है। तो जब ये इसके पास आएगा, अट्रैक्ट करेगा, तो भाई सीधी सी बात है, जब ये पिंड आएगी, आने के पहले ये क्या थी, ये अनावेशित थी, इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं था। जब इसके चार्ज इस पिंड, आवेशित पिंड के पास आएगा तो ये उसका अपने ऊपर एक फोर्स, एक फोर्स किसके रूप में भाई, चार्ज के रूप में क्या करेगा, ये महसूस करेगा, ये अपने ऊपर एक वाइब्रेशन महसूस करेगा, एक फोर्स महसूस करेगा। तो कहने का मतलब ये कि बाहरी आवरण में क्या हो रहा है कि भैया ये वहां पे इफेक्ट डाल रहा है, लेकिन इसके यदि इनर पार्ट की बात करें, कहने का मतलब इंटीरियर पॉइंट की यदि हम बात करें तो बिल्कुल जो इंटीरियर पॉइंट पे क्या होता है, जो विद्युत क्षेत्र होता है मित्रों, वो जीरो होता है, ठीक है। इंटीरियर पॉइंट पे क्या होता है, विद्युत क्षेत्र जीरो होता है। किस पे भाई, इंटीरियर पॉइंट पे, ठीक है, कहां पे, आंतरिक, आंतरिक बिंदु पे, ठीक है। और E K equal to one upon four pi, four pi epsilon naught into Q upon R का स्क्वायर। भाई जब ये चार्ज जो है, जो सेकेंड गोला है चार्ज का, ये जब अनावेशित है तो जब इसको हम लेकर आएंगे तो एक त्रिज्या मतलब एक दूरी तय करेगी, या उसे हम आर के टर्म में लेकर चलिए या फिर क्या करिए भाई डी के टर्म में भी ले सक सकते हैं, ठीक है। तो इस ये जो फार्मूला है ये बतलाता है भाई due to the Coulomb's law. ये क्या बतलाता है, ये कूलम्स लॉ को फॉलो करता है। और कूलम्स लॉ ने बताया था ये जो बल लगता है किसी आवेशित कण के बीच में उसका फार्मूला होता है। तो यहां पे ये क्या हो गया, ये है आउटर, ठीक है, आउटर पॉइंट। ये कहां पे हो रहा है, आउटर पॉइंट, मतलब ये जो रिलेशन हो रहा है या ये फोर्स जो एक्ट कर रहा है ये कहां पे कर रहा है, आउटर पॉइंट पे कर रहा है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू ये हो गई। और इनर पॉइंट पे क्या होता है, इंटीरियर पॉइंट पे ई की वैल्यू जो होती है वो जीरो, जीरो होती है। तो यहां पे क्या हो गया क्लियर कि एक आवेशित गोले में इंटीरियर पॉइंट पे विद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं होता है। तो कहने का मतलब ये कि A is the right answer हो जाएगा कि इंटीरियर पॉइंट पे नहीं होता है, ठीक है। तो प्यारे मित्रों अभी तक चीजें क्लियर हो गई होंगी। अभी तक जो कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे लेके चल रहे हैं, थियरी लेके चल रहे हैं साथ साथ में, सभी को समझ में आ रहा होगा, ठीक है, मुझे पूरा आसानी विश्वास है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है कि डिटरमाइन, तो बहुत इजी क्वेश्चन है, आप लोग तुरंत कर सकते हो देखते ही।
मैं इसको इसलिए ऐड किया हूं कि क्योंकि इसके भी क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि determine the heat in joules dissipated, मतलब हीट डिसिपेटेड आपको फाइंड आउट करना है through a resistor of 15 ohm resistance when 0.5 ampere of the current is flowing through the resistor for 8 second। ठीक है, कह रहा है कि 15 ओम प्रतिरोध के माध्यम से आर की वैल्यू पहले देख लेते हैं क्या दिया है। गिवन है आपको आर इक्वल टू कितना है, 15 ओम। ठीक है, कितना दिया हुआ है, 15 ओम दिया है, 15 ओम दिया है। ठीक है, फिर कह रहा है कि उष्मा का आपको अपव्यय मतलब डिसिपेट आपको निकालना है जो कि जूल में होगा, जब प्रतिरोध के द्वारा कितना करंट चल रहा हो। आई की वैल्यू कितना दी है, 0.4 एम्पियर। ठीक है, जब प्रतिरोध की वैल्यू 0.4 एम्पियर की निर्धारित करें हो तो विद्युत धारा एट सेकेंड, आठ सेकेंड के लिए बह रही है। ठीक है, कह रहा है इसके द्वारा 0.5 एम्पियर की जो विद्युत धारा है 8 सेकेंड के लिए बह रही है, तो आपको हीट डिसिपेशन निकालना है। तो टाइम यहाँ पे कितना ले रहा है ये भी देख लीजिए, ये कितना ले रहा है, 8 सेकेंड ले रहा है। तो एक फार्मूला होता है प्यारे मित्रों यहाँ पे हीट डिसिपेशन का। ठीक है, यदि आपको याद होगा तो अभी तक ये क्वेश्चन आप कर, कर लिए होंगे। तो यहाँ पे हीट डिपी, यस, हीट जो डिसिपेटेड होते हैं उसको फाइंड आउट करेंगे। हीट, हीट डेसिपेटेड हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है, उष्मा अपव्यय हमें ज्ञात करना है। तो भाई इसका जो फार्मूला है होता है वो H equal to I square into R T होता है। क्या होता है, आई स्क्वायर आर टी होता है। ठीक है, ये आपका फार्मूला होता है हीट डिसिपेशन का। ठीक है, अब यहां पे देखिए आई स्क्वायर की जो वैल्यू है मतलब 0.5 का क्या हो जाएगा, 0.5 का स्क्वायर हो जाएगा, इंटू are कितना दिया हुआ है भाई, 15 ओम दिया हुआ है, और आपका फिर इसके बाद इंटू क्या है, 8 सेकेंड। ठीक है, इजीली तरीके से फाइंड आउट कर लोगे। तो भाई यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसको हम लिख सकते हैं 0.25 इंटू 120 हो जाएगा। ठीक है, 120 हो जाएगा, कहने मतलब इसे जब आप सॉल्व करोगे तो एच की वैल्यू आ जाएगी कि भाई 30 जूल आ जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे क्या सही हो जाएगा आपका, बी ऑप्शन जो है परफेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये भी समझ में आ गया होगा अच्छे तरीके से। चलिए भाई बहुत ही अच्छे। तो चलिए प्यारे मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है बिल्कुल बेहतरीन तरीके से अपडेटेड क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि find the radius of an isolated spheres capable of being charged 1 million volt potential before sparking into the Air. Given that breakdown voltage of air is 3 into ten के पावर 14 वोल्ट पर क्या है सेंटीमीटर, क्या है भाई 3 इंटू टेन के पावर 4 वोल्ट पर सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो कह रहा है कि हवा में स्पार्क होने से पहले 10 लाख वोल्टेज तक आवेशित होने वाला एक पृथक वृत्त है, ठीक है, जिसका ब्रेकडाउन वोल्टेज थ्री इंटू टेन के पावर 4 वोल्ट पर सेंटीमीटर है कि त्रिज्या क्या होगी। इसका त्रिज्या पूछ रहा है, चार ऑप्शन आपके पास है। चलिए भाई सभी लोग इसे ध्यान से देखेंगे। आपको देखना यहां पे यह है कि क्या आखिर पहले दिया हुआ है, ठीक है। किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले उसमें देख लीजिए कौन कौन सा डेटा है, उसे एक बार लिख लीजिए, उसके बाद जब सॉल्व करेंगे तो सभी डेटा आपके सामने रहेंगे, ठीक है। तो कह रहा है कि गिवन क्या क्या है, वोल्टेज की वैल्यू ध्यान से देखिए, वोल्टेज की वैल्यू कह रहा है कि वन मिलियन वोल्ट पोटेंशियल दिया हुआ है। कहने का मतलब इसे हम कह सकते हैं कि एक हजार इंटू टेन के पावर क्या कह सकते हैं, थ्री वोल्ट, इजिली लिख सकते हैं, ठीक है। और ब्रेक डाउन वोल्टेज, ठीक है, ब्रेक ब्रेक डाउन वोल्टेज कितना दिया हुआ है आपका, थ्री इंटू टेन के पावर फोर वोल्ट पर सेंटीमीटर, ठीक है, ये यहां पे दिया हुआ है। अब आपसे पूछ रहा है आर की वैल्यू आपको बतानी है कि भाई क्या होगा, ठीक है। अब इससे हम देखिए ये जो वोल्टेज है ये आ, सेंटीमीटर में इसको हम लिख सकते हैं, इसको एमएम में कर दीजिए, ठीक है। एमएम में करने के लिए थ्री इंटू टेन के पावर फोर, ठीक है, इंटू टेन के power minus one volt metre millimetre में, ठीक है। अब देखिए यहां पे आर की वैल्यू आपसे फाइंड आउट करने के लिए पूछ रहा है, तो भाई मेरे होता क्या है कि break break down voltage is equal to होता है आपका केवी किलो वोल्ट अपान क्या होता है आपका त्रिज्या होता है, आर होता है। तो इस फार्मूले से आपको क्या करना है, इस पे वैल्यू रख दीजिए, कितना है एक हजार, ठीक है, इंटू टेन के पावर थ्री, ठीक है, के अपान, ठीक है ना, के अपान यहाँ पे क्या कर सकते हो आप, यहाँ पे आर की वैल्यू आपसे पूछ रही है तो उसको नीचे लेके आओगे तो क्या हो जाएगा थ्री इंटू टेन के पावर, वोल्टेज कितनी दी हुई है टेन के पावर फोर इंटू क्या हो जाएगा टेन माइनस टेन के पावर माइनस का वन, ठीक है। अब जब इसे सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा एक हजार के अपान थ्री, ठीक है, एम एम में, किसमें आ जाएगा एम एम में आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या करोगे, यहाँ पे देखो भाई, यहाँ आर को इस साइड ले आए तो ये क्या हो गया, इसके अपान में आ गया, इस तरह से इसको यहाँ पे हमने लिख लिया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसे फाइंड आउट करेंगे तो आर की जो वैल्यू आएगी फाइनली जो आएगी वो आ जाएगा 0.33, ठीक है, 33 मीटर।
त्रिज्या जो होती है वो मीटर में होती है। तो यहाँ पे जो आपका वैल्यू है 0.33, आपका जो ऑप्शन है ए परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है, A is the right answer हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से आपको क्या करना है, डेटा फीड करना है और इसे हमेशा याद रखें, कहीं भी यदि ब्रेकडाउन वोल्टेज पूछ दे रहा है तो इस फार्मूले को आप लगा के आंसर ला सकते हो बिल्कुल इजीली तरीके से। आइए प्यारे मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है बिल्कुल बेहतरीन तरीके से। कह रहा है कि two charges are spaced apart 10 centimetre in vacuum. It's known that the charge are 4 into 10 के पावर माइनस एट and 6 into 10 के power minus five coulomb respectively. If the same charges are separated by the same distance in, uh, kerosene with epsilon r is equal to 2, find the force of interaction. ठीक है, आपको क्या करना है कि निर्वात में दो आवेश के बीच की जो दूरी है वो क्या है, 10 सेंटीमीटर है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको पता है, यहाँ पे दिया हुआ है कि ज्ञात है कि आवेश जो क्रमशः है कौन कौन से, Q1 and Q2 दिया हुआ है, यहाँ पे लिखते चलेंगे, ठीक है ना। देखिए क्या क्या गिवन है आपको, पहले यहाँ पे देख लीजिए कि गिवन क्या क्या है। पहले डिस्टेंस क्या क्या दिया हुआ है, दूरी आपका क्या क्या दिया हुआ भाई, 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है, ठीक है। 10 सेंटीमीटर यदि हम इसको लिख सकते हैं कि 10 इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आवेश की वैल्यू Q1 की वैल्यू कितनी दी हुई है, Q1 की वैल्यू आपकी दी हुई है 4 इंटू टेन के पावर माइनस एट कूलम्ब, ठीक है। और Q2 की वैल्यू कितनी दी हुई है आपका भाई, 6 इंटू टेन के पावर माइनस का 5 कूलम्ब दिया हुआ है। अब आपको यहाँ पे और अपसाइलम और की अपसाइलम आर यहाँ पे आपको दिया हुआ है 2, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, 2 वैल्यू दिया हुआ है इसका, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझना ये है प्यारे मित्रों, एक आ, फार्मूला होता है, आपको सभी को पता होगा कि F equal to K Q one Q two के अपान क्या होता है, आपने मैंने आपको पढ़ाया है डी स्क्वायर होता है। और यहाँ पे के की जो वैल्यू होती है वो नाइन इंटू टेन के पावर नाइन हमने लाया था, ठीक है, नाइन इंटू टेन के पावर नाइन होता है। ये कैसे फाइंड होता है, one upon four pi epsilon naught से इसे हम फाइंड आउट किए थे और लाए भी थे, इसकी जो वैल्यू है इतनी आती है, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको इजीली तरीके से फॉर्मूले में फिट करेंगे प्यारे मित्रों, ठीक है। जब हम इसे इजीली तरीके से फॉर्मूले में फिट करेंगे तब देखिए क्या होगा, ठीक है। तब उस समय हम क्या क्या करेंगे, कौन कौन से डेटा की हमें नीड पड़ेगी देखिएगा। देखिए यहाँ पे हो जाएगा F इक्वल टू के की वैल्यू क्या है, के की वैल्यू है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, ठीक है। Q one Q two की वैल्यू हमें फाइनली यहाँ पे लिखना है into Q one Q two upon epsilon R, ठीक है, और डी स्क्वायर, ठीक है, जो यहाँ पे डिस्टेंस दिया हुआ है। अब आपको क्या करना है, यहीं पे आपको Q1 और Q2 की वैल्यू, ठीक है, Q1 और Q2 की वैल्यू लिख के और यहाँ पे एप्सिलॉन आर की वैल्यू को लिख के और डिस्टेंस की वैल्यू को यहाँ पे पुट करके आपको क्या करना है, इसे इजीली तरीके से सॉल्व कर लेना है, ठीक है। जब इसे इजीली तरीके से सॉल्व करते हो तो आपको यहाँ पे इन दोनों आवेशों के बीच जो दूरी है, उनके बीच जो क्रिया होती है या फिर जो इनके बीच की जो आ, आ, बल है वो आपको निकल के आता है, क्या है वो आपका निकल के आएगा F इक्वल टू फाइनली जो निकालोगे आपका वो आएगा 1.07 न्यूटन, ठीक है। ये आपकी फाइनल वैल्यू आ जाएगी, फाइनल आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा आंसर हो जाएगा भाई, बी, ठीक है, B is the right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको व्हाट्सएप ग्रुप में भेजा हुआ था, मैंने आपसे बोला हुआ था कि इसका आंसर बताएं। साथ ही साथ यूट्यूब पे और फेसबुक की कम्युनिटी लगाई, कम्युनिटी गाइडलाइंस पे भी मैंने इसको पोस्ट किया हुआ था। तो यहाँ पे इसको कैसे समझेंगे, ये जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे कह रहा है कि point form of Ohm's law is represented by the relation. कह रहा है कि ओम का जो नियम है, ओम का नियम को बिंदु रूप में प्रदर्शित किया जाता है कैसे। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे, इनमें से आपको बताना है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि भाई धारा घनत्व, धारा घनत्व इसे हम कहते हैं करंट, करंट डेंसिटी, ठीक है, धारा घनत्व तथा, ठीक है, कंडक्टिविटी, ठीक है, चालकता, चालकता कंडक्टिविटी, इसे हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, सिग्मा से, ठीक है। कंडक्टिविटी एवं, एवं विद्युत क्षेत्र, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फील्ड का जो रिलेशन होता है ना, उसी से हम इसे समझते हैं, ठीक है। पॉइंट फॉर्म जो होता है, पॉइंट फॉर्म या फिर जिसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं भाई, बिंदु रूप जिसे कहते हैं ओम्स लॉ का, उस रूप में हम क्या करते हैं, इन सभी का, इन सभी का रिलेशन हमें जहां पे मिल जाए उसे हम डिनोट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले यदि हम समझेंगे, समझेंगे, आप जानते हो कि R is the directly proportional या फिर R is equal to rho L upon A होता है, ठीक है। अब यहां पे आपको ये देखना है प्यारे मित्रों कि आपको ये भी रिलेट कराना है कि I equal to V upon R होता है। तो I equal to V upon R होता है, तो हम यहाँ पे R की वैल्यू को क्यों डायरेक्ट ना पुट कर दें यहाँ पे। तो यहाँ पे यदि हम डायरेक्ट पुट करेंगे R की वैल्यू को तो हम कैसे इसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, V के अपान क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, रो एल अपान ए, ठीक है, रो एल अपान ए लिख देंगे भाई, ठीक है ना, रो एल अपान ए। और आई को, ये जो आई है, आई को हमेशा हम क्या करते हैं, जे इंटू ए से क्या करते हैं, डिनोट करते हैं, ठीक है। जे क्या है आपका, करंट डेंसिटी है, करंट डेंसिटी है, ए क्या है, एरिया है। आप करंट को करंट डेंसिटी इंटू एरिया के टर्म्स में भी लिख सकते हो, ये आपको बेसिकली पता होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जे इंटू ए हो जाएगा। अब ये इससे चला जाएगा, ठीक है, अब ये इससे कट आउट हो जाएगा भाई। जब ये कट आउट हो जाएगा तब आपको कौन से टर्म मिलेगा। अब देखिए जब ये कट आउट हो जाएगा तो आपको क्या क्या मिल रहा है, आपको वन अपान रो मिल जाएगा, वन अपान रो मिल रहा है, और भी अपान आपको क्या मिल रहा है, वन अपान रो और भी अपान एल मिल रहा है। तो वन अपान रो इसको हम क्या कहते हैं, वन अपान रो को हम क्या कहते हैं भाई, कंडक्टिविटी होती है, ठीक है ना। कंडक्टिविटी को हम वन अपान रो से कहने मतलब ये कि वन अपान रो को सिग्मा से डिनोट कर सकते हैं, और भी अपान एल क्या है, ये आपका हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा, तो इसको हम क्या कहेंगे, ई से डिनोट कर सकते हैं। तो इन सभी एक्सप्लेनेशन से आपको यहां पे क्या मिला, आपको ऑप्शन को ध्यान से देखिए, ऑप्शन जो बी है, ऑप्शन जो बी है वो हो जाएगा राइट आंसर। कहने का मतलब ये कि J equal to sigma E is the right answer हो जाएगा, ठीक है। यहां पे क्या राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, जो ये रिलेशन है J equal to sigma E is the right answer हो जाएगा प्यारे मित्रों, ठीक है। तो प्यारे मित्रों I hope कि अब तक की जो क्लासेस हैं समझ में आई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन और भी अच्छा है, बेहतरीन है, बेसिक कॉन्सेप्ट पे है, उसको इजीली तरीके से लगा सकते हो। क्या है देखिए आपके स्क्रीन पे आ चुका होगा। कह रहा है कि the force experienced by the charge dq due to charge q in a space at distance r are given as. कह रहा है कि स्पेस निर्वात में एक आवेश है dq और के द्वारा r दूरी पर एक और आवेश है q, ठीक है, के कारण जो अनुभव किया जा रहा है वो बल आपको ज्ञात करना है। तो समझने वाली बात यह है कि एक चार्ज है dq, ये एक दूरी तय कर रहा है r, कहां पे भाई ये स्थित है, ये एक चार्ज यहाँ पे Q है। तो आप जानते हैं टोटल Q जो होता है, आप क्या जानते हो, Q1 one into Q two के टर्म में होता है। तो यहाँ पे जो आवेश हो जाएगा टोटल जो आवेश हो जाएगा डी क्यू इंटू क्यू हो जाएगा, ठीक है। अब आपको यह भी पता होना चाहिए मित्रों कि आप यहाँ पे देखिए और क्या दिया हुआ है, दूरी, ठीक है, क्या दिया हुआ है, दूरी, क्या दिया हुआ है, आर दूरी पे, ठीक है, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, आर दूरी पे। तो एप्सिलॉन not, epsilon not क्या होता है, निरपेक्ष विद्युतशीलता या फिर परमिटिविटी होती है, ठीक है। ये सब सारी चीजें, ये सब सारी, आ, सारी जो आ, बेसिक चीजें हैं आपको माइंड में होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हम क्या करें कि डी क्यू इंटू क्यू के बीच में जो दूरी है, ठीक है, इनके बीच में जो फोर्स लग रहा है, इनके बीच में जो फोर्स अनुभव हो रहा है, भाई जब फोर्स होगा तभी डिस्प्लेसमेंट होगा, तभी एक डिस्टेंस वो चलेगा, ठीक है। कोई भी चार्ज एक फोर्स के माध्यम से ही क्या करता है, ट्रेवल करता है। तो यहाँ पे आपको फोर्स बताना है, तो फोर्स का फार्मूला आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है, मतलब बेसिक सा बात कि आपको फोर्स की फार्मूला बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता है कि आप बिल्कुल आप किससे रिलेट कराओगे भाई, आप जानते हो कि F is equal to या फिर हाँ F is equal to K Q one Q two upon D square जानते हो। अब ये तो आपका होता है बेसिक कूलम्स लॉ से होता है, लेकिन अब जब यहाँ पे इस कंडीशन पे करेंगे तब क्या हो जाएगा, F is equal to क्या है भाई आपका, क्या है आपका D Q into Q के अपान यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर पाई के के, के, के की वैल्यू क्या होती है, के की जो वैल्यू होती है one one four pi epsilon naught होती है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि फोर पाई एप्सिलॉन not कितनी दूरी यहाँ पे चल रही है भाई, आर स्क्वायर. क्यों? क्योंकि इसके अपान डी स्क्वायर होता है। हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, दूरी का स्क्वायर मतलब आर का स्क्वायर हो गया, इनटू कितना चल रहा है यहाँ पे, यहाँ पे बार ए आर हो जाएगा, ठीक है। तो यही आपका रिलेशन मिल जाएगा आपको, और ये जो ऑप्शन आपको मिल जाएगा ऑप्शन कौन सा, बी सही हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, क्वेश्चन का सही हो जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट आपको लगाना है बिल्कुल, यदि बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पता है तो वहां पे बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जामिनेशन में और आपका, आपका जो अच्छा प्रदर्शन होगा। तो प्यारे मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से पढ़िएगा, थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा ध्यान से प्यार से पढ़िएगा, ठीक है। कह रहा है कि a cable consist of two conductors which for the purpose of a test are connected together at one end of the cable. The combined loop resistance measured from the other end is found, uh, is, uh, found to be 100 ohm. When the cable is Seven hundred metre long, okay. Then कह रहा है कि the value of the resistance of 8 kilometre of similar cable is, कह रहा है कि एक केबल में दो चालक होते हैं, ठीक है, जो परीक्षण के प्रयोजनों के लिए केबल के एक छोर पर एक साथ जुड़े होते हैं, ठीक है। तो दूसरे छोर से मापा गया जो संयुक्त लूप है उसका जो प्रतिरोध है 100 ओम पाया जाता है, ठीक है, जबकि केबल के लंबाई कितने हैं, 700 मीटर है, ठीक है। एंड कह रहा है कि समान आ, कितना है भाई, यस, समान केबल के लिए 8 किलोमीटर के प्रतिरोध का मान क्या है, ठीक है। तो चार ऑप्शन आपको है यहाँ पे, कैसे सॉल्व करना है हम बताएंगे आपको, ठीक है। तो सबसे पहले डेटा देखिए क्या क्या दिया हुआ है, गिवन क्या क्या है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो आर वन की वैल्यू कितनी दी हुई है, 100 ओम दिया हुआ है, ठीक है। आर वन की वैल्यू, are to आपसे देखिए पूछ रहा है, ठीक है, are to आपसे पूछ रहा है। I one की, सॉरी एल वन लंबाई कितना है, 700, ठीक है, 700 क्या मीटर, ठीक है, लंबाई क्या दिया हुआ है, 700 मीटर दिया हुआ है। और एल टू भी दिया हुआ है भाई, कितना दिया हुआ है आपका, 8 किलोमीटर। 8 किलोमीटर कहने मतलब क्या, 8000 मीटर, ठीक है, ओके, समझ में आ रहा है अभी तक। अब देखिए ये सब देखने पे क्या कुछ समझ में आ रहा है आपको, तो यहां पे आपको लगना पड़ेगा आर का बेसिक सा फंडा, R is equal to rho L upon A, ठीक है। तो आप यहां पे लिख सकते हो, यहां पे एक आप निकाल सकते हो कि R one R two equal to L one L two, ये आपका रेशियो निकाल सकते हो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से। तो आप यहाँ पे जब रेशियो निकालोगे तो हंड्रेड अपान are to हो जाएगा, एल वन की वैल्यू कितना है भाई, 700, ठीक है, 700 के अपान 8000, ठीक है। अब जब इसे आप सॉल्व करोगे, ठीक है, जब इसे आप सॉल्व करोगे तो are to की वैल्यू जब यहां पे निकालोगे तो क्या हो जाएगा भाई, 8000, 8000 इंटू कितना हो जाएगा, 100 ऊपर चला जाएगा, 100 के अपान कितने हो जाएंगे, 700, ठीक है। अब ये जीरो इस जीरो चला गया, यहाँ पे कितना बच गया आपका, 8000 बच गया। कहने मतलब ये कि हो जाएगा 8000 के अपान 7। अब इसे जब सॉल्व कर लोगे तो कितनी वैल्यू आ रही है भाई, जल्दी से कैलकुलेट करो, यह आएगा 1142, ठीक है, पॉइंट में जाएगा कितना, 85, ठीक है, eight five seven, eight five seven आएगा। तो इसको हम बेसिकली कह सकते हैं कि भैया ये 43 के मतलब इसकी जो वैल्यू आ जा रही है Are to की जो वैल्यू आ जाएगी फाइनली वो आ जाएगा आपका 1143, ठीक है, 1143 ओम आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका जो गिवन है 1143 क्या है, A is the right answer हो जाएगा इस, इस क्वेश्चन का, ठीक है। सो I hope कि आप लोग को अच्छा लगा होगा सेशन, और साथ ही साथ अपने प्यारे मित्रों को बताएं कि यहाँ पे आपके लिए मेहनत किया जा रहा है, जो कि ऐसे क्वेश्चन आप हमें नहीं लगता है कि कोई डिस्कस कर रहा होगा अभी, क्योंकि मैं यहाँ पे सभी एकदम अपडेटेड क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं। थोड़ा हाई लेवल लग रहा होगा बट कोई नहीं, एक बार यदि समझ लोगे तो ऐसे क्वेश्चन जितनी भी बार आएंगे सभी को आप एक बार में कर ले जाओगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और अपने ज्यादा से ज्यादा मित्रों को जोड़ने की कोशिश करिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए।